हेलो फ्रेंड, Smily Classes में आपका स्वागत है। I hope कि आप लोग बहुत बहुत ही अच्छे होंगे। आज हम लेके आए हैं जीके से बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक। आज का जो टॉपिक है वो है वेद। तो आज हम वेद के बारे में जानकारी लेंगे। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें ताकि मेरी सारी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो वेद के बारे में जानते हैं। सबसे पहले हम ये जानते हैं कि वेद का क्या अर्थ होता है। वेद का क्या अर्थ होता है? तो वेद का अर्थ होता है ज्ञान। वेद का अर्थ क्या होता है? ज्ञान। ठीक है, वेद का अर्थ ज्ञान होता है और इसे हम ज्ञान का भंडार भी कहते हैं। मतलब वेद को क्या कहते हैं? ज्ञान का भंडार भी कहते हैं। ओके, वेद शब्द की जो उत्पत्ति हुई है वो संस्कृत भाषा के विद धातु से हुई है। किस संस्कृत भाषा किससे हुई है? संस्कृत भाषा के विद धातु से हुई है। ठीक है, विद धातु से हुई है। वेद का दूसरा नाम जो है वो है श्रुति। क्या है? श्रुति। ठीक है, वेद का अर्थ क्या है? ज्ञान का भंडार। वेद शब्द की जो उत्पत्ति है वो संस्कृत भाषा के वेद धातु से हुई है और वेद का जो दूसरा नाम है वो है श्रुति। जानते हैं वेद के बारे में कि वेद मतलब वेद क्या है? तो वेद जो है वो है प्राचीन भारत के पवित्र साहित्य है। वेद क्या है? प्राचीन भारत के प्रमुख साहित्य है जो हिंदुओं के प्राचीनतम और आधारभूत धर्म ग्रंथ भी है। वेद विश्व के सबसे प्राचीन साहित्य भी है। भारतीय संस्कृति में वेद सनातन वर्ण वर्णाश्रम धर्म के मूल और सबसे प्राचीन मतलब ग्रंथ है। ठीक है, ने उसके आगे है कि वेद जो है, वेद संस्कृत भाषा के विद ज्ञाने धातु से बना है। संस्कृत भाषा के विद ज्ञाने धातु से बना है। ठीक है, वेद का अर्थ होता है ज्ञान। पूरे संसार में, जो पूरे संसार में इन वेदों में बताई गई शिक्षा से ही ज्ञान प्राप्त हुआ है। ठीक है, क्या हुआ है? वेदों से बताई गई शिक्षा से क्या हुआ है? ज्ञान प्राप्त हुआ है। इसलिए हम वेद को ज्ञान का भंडार भी कहते हैं। दरअसल वेद शब्द की उत्पत्ति संस्कृत भाषा के विद धातु से हुई है। इस प्रकार वेद का शाब्दिक अर्थ है ज्ञान का ग्रंथ। हम वेद का जो शाब्दिक अर्थ है वो क्या है? ज्ञान का ग्रंथ है। वेद का दूसरा नाम श्रुति है। वेद का दूसरा नाम श्रुति है। श्रुति का अर्थ होता है सुनना। श्रुति का क्या अर्थ होता है? सुनना। क्योंकि वेद सृष्टि के सृजनहार ब्रह्मा जी के द्वारा ऋषि मुनियों को सुनाए गए ज्ञान पर आधारित है। यही कारण है कि इसे श्रुति के नाम से भी जाना जाता है। वही बाद में इसे ऋषि और मुनियों द्वारा लिपिबद्ध कराया गया था। वेद जो है वो चार है। वेद कितने हैं? चार हैं। कौन है? ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। वेद कितने वर्ष पुराना है ये सटीक रूप से कोई नहीं बता सकता है, लेकिन हाँ, वेदों और जगत की उत्पत्ति को एक अरब छियानवे करोड़ आठ लाख बावन हजार नौ सौ छिहत्तर वर्ष मतलब छिहत्तर वर्ष हो चुके हैं। इससे मालूम पड़ता है कि वेद बहुत ही ज़्यादा प्राचीन और हमारी सभ्यता में आने से पहले ही ये मौजूद थी। ठीक है, तो वेद के बारे में इतनी जानकारी मैंने आपको दी। तो आपको कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको ये जानकारी कैसी लगी। साथ ही लाइक और शेयर भी करें। मेरे चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब जरूर करें ताकि मेरी सारी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।